तो ये ब्रह्माकुमारी world headquarter Abu road जो शांतिवन है, हम वहाँ पर आए हुए हैं, आप लोगों को पता ही है। और अब हम हैं दादी हृदय मोहिनी के स्तंभ पर, जिसको हम लोग अव्यक्त लोक कहते हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है राजयोगिनी दादी हृदय मोहिनी जी की पावन मधुर स्मृति में 11 मार्च 2021 को दादी जी ने शरीर छोड़ा था। और ये बहुत खूबसूरत शांति स्तंभ अव्यक्त लोक, अव्यक्त लोक हैं, बहुत खूबसूरत अव्यक्त लोक है ये। गणेश भाई हमारे साथ बने हुए हैं सब दिखाने के लिए, जब्बू भाई भी हमारे साथ बने हुए हैं। और आप देखेंगे गोल्डन कलर से बहुत खूबसूरत अव्यक्त लोक लिखा हुआ है, एकदम वाइट संगमरमर का तराशा हुआ ये लोक। और इसको देख के ऐसा लगता है कि वाकई ये कुछ अव्यक्त ही है जिसको व्यक्त ना किया जा सकता हो, वैसा अव्यक्त। और जो दादी हृदय मोहिनी थी उनको हम लोग सब प्यार से दादी गुलजार भी कहते थे। ये वो अंतिम तन है जिनमें शिव बाबा प्रवेश करते थे और हम लोग सब दादी के माध्यम से बाबा मिलन भी करते थे। दादी ने लगभग लगभग 100 वर्ष की आयु पूरी करने से एक आध वर्ष कमी रही और बहुत पवित्र 98। और कुछ आप दादी गुलजार के बारे में, जिनको हम हृदय मोहिनी दादी भी बोलते हैं, कुछ बताना चाहें?
ओम शांति। अभी हम शांतिवन के प्रांगण अव्यक्त लोक के सामने खड़े हैं। ये अव्यक्त लोक है हमारी गुलजार दादी का नहीं, ये हमारी गुलजार दादी का स्तंभ है, जहाँ गुलजार दादी, उनका वैसे लौकिक नाम था दादी हृदय मोहिनी। परमात्मा शिव ने उनका नाम गुलजार दादी रखा। वो हमेशा गुलगुल माने हमेशा खुश रहती थी। तो हमारे गुलजार दादी की आयु 98 साल की थी। तो उनने 11 मार्च दो हज़ार, ग्यारह मार्च 2021 को दादी ने शरीर छोड़ा। तो उस दिन खास 11 मार्च के दिन खास शिवरात्रि थी, तो शिवरात्रि के दिन ही गुलजार दादी ने शरीर छोड़ा और उसने परमात्मा की गोद ले ली। और तब से हमारी दादी जी का यहाँ ये उस उन्हीं की यादगार में दादी जी की अस्थियाँ इन्हीं अव्यक्त लोक के अंदर डाली है। जो भी आते हैं यहाँ दादी जी से यहाँ मिलकर लोग परमात्मा से मिलने का अनुभव करते हैं कि हम दादी जी से नहीं परमात्मा शिव बाबा से मिल रहे हैं, क्योंकि परमात्मा का रथ था वो। परमात्मा शिव आते थे, दादी के तन में आते थे। दादी गुलजार जी के द्वारा ही परमात्मा हम सबको ज्ञान देते थे, यानी मुरली सुनाते थे। उसको दूसरे शब्दों में गीता ज्ञान भी कहते हैं, तो परमात्मा वो सुनाते थे। तो कई साल तक, 35-40 साल तक परमात्मा जो है दादी के तन में आते रहे, ज्ञान देते रहे, ज्ञान सुनाते रहे। हजारों लाखों आत्माओं को परमात्मा का ज्ञान सुनने को मिला। ये हमारी दादी जी बहुत महान दादी थी और संस्था की हेड भी थी, संस्था की संचालिका भी थी। फिर दादी ने 11 मार्च को अपना पुराना शरीर छोड़ बाप दादा की गोद ले ली 2021 को। अच्छा जी, ओम शांति।
तो 2021 में दादी ने बाप दादा की गोद ले ली। दादी जो है वो कैंसर से पीड़ित थी, उसके बाद भी उन्होंने अपनी पूरी आयु आयु जो है लगभग लगभग पूरी आयु जी। और सबसे खूबसूरत बात मुझे जो याद आती है दादी के बारे में, जिनके, जिनको लेकर मैंने सूरज भाई जी से सवाल भी किया था कि महाशिवरात्रि के दिन दादी जी ने शरीर त्यागा था और ये एक बहुत बड़ा परमात्मा का मैसेज था कि उनको लेने स्वयं परमात्मा शिव आए थे। और ये उनका अव्यक्त लोक जिसमें सबसे आगे लिखा हुआ है डिग्निटी यानी सौमान। तो सौमान के बारे में सूरज भाई जी बहुत प्रैक्टिस करवाते हैं, आ, हमारे चैनल पर भी करवाते हैं mplive पर। और नीचे लिखा है मेरा तो एक बाबा दूसरा ना कोई। बहुत खूबसूरत मार्बल का ये अव्यक्त लोक। और मैं अब इसकी परिक्रमा कर रहा हूँ। तो यहाँ पे कॉपर कलर से लिखा हुआ है वाइट मार्बल पे, सादगी जीवन का सर्वश्रेष्ठ श्रृंगार है, नीचे लिखा है। और इसके ऊपर लिखा हुआ है डेडिकेशन यानी समर्पण। तो समर्पण भाव होना चाहिए, परमात्मा के प्रति समर्पण होना चाहिए। और थर्ड लिखा है डिटैचमेंट या साक्षी, आपको अटैच रहते हुए कैसे डिटैच होना है, इसकी भी दादी सीख दिया करती थी। नीचे लिखा है सदा खुश रहो, खुशी बांटो, कुछ भी हो खुशी ना जाए, कुछ भी हो लेकिन खुशी ना जाए। और इस तरफ ऊपर लिखा हुआ है डिविनिटी यानी दिव्यता, अध्यात्म जो है वो आपको दिव्यता की ओर लेकर जाता है। और नीचे लिखा हुआ है संपूर्ण पवित्रता ही हमारी शक्ति है, तो प्योरिटी ही हमारी शक्ति है। और जब हम इस तरफ देखते हैं तो गुलजार दादी जी का एक बहुत खूबसूरत यहाँ पे तस्वीर जिसमें लिखा हुआ है गुलजार दादी जी, हृदय मोहिनी दादी जिनको हम गुलजार दादी बोलते थे, वो अंतिम तन जिसमें परमात्मा स्वयं प्रवेश करते थे। और बहुत प्यारी, मधुर, सहज, सरल हमारी दादी। और यहाँ से भी मैं चाहूँगा मेरे अपने कैमरामैन को बोलूँगा कि यहाँ से भी वो एक व्यू दिखा दें। आ, तो सामने ही एकदम प्रकाशमणि दादी का जो स्तंभ है उसके सामने ही अव्यक्त लोक है। और ये देखिए आप पिलर्स पे कितनी खूबसूरत यहाँ पे नक्काशी की हुई है। और पूरा वाइट अव्यक्त लोक, श्वेत एकदम प्रज्वलित, सफ़ेद दुग्ध। फ्लोर देखेंगे तो एकदम वाइट नीचे का। और यहाँ पे कुछ लोग बैठ के यहाँ पे ध्यान साधना करते हैं, मेडिटेशन करते हैं, मेडिटेशन करते हैं, ध्यान साधना करते हैं यहाँ बैठ के लोग, दादी जी से शक्तियाँ लेते हैं। और यदि हम अव्यक्त लोक के सामने की तरफ आएँ तो ये आपको यहाँ पे देखेंगे, इधर से मैं आपको दिखा दूँ कि सामने ही जस्ट प्रकाशमणि दादी का स्तंभ है और ऊपर पीछे बहुत खूबसूरत पहाड़।
राइट हैंड पे आप देखेंगे तो डायमंड हॉल, सामने प्रकाशमणि दादी का स्तंभ और ऊपर वो जिनको मैं सिद्धि विनायक बोलता हूँ। ये मैं इनको बोलता हूँ, ऐसा नहीं है कि ब्रह्माकुमारी में लोग इनको सिद्धि विनायक बोलते हो। मुझे इस पहाड़ के टॉप पे वो जो चट्टान है, ऐसा लगता है कि सिद्धि विनायक गणपति बैठे हुए हैं। और एक बार मैं यहाँ से आपको फाइनल लुक दिखा रहा हूँ अव्यक्त लोक का, दादी गुलजार का अव्यक्त लोक, अव्यक्त वाणी, अव्यक्त बाबा, वो अंतिम तन जिनमें शिव बाबा प्रवेश करते थे, दादी हृदय मोहिनी। और आप हमारे साथ बने रहिएगा mplive न्यूज़ पर।
जैसे कि आपको हमने दिन में अव्यक्त लोक दिखाया था और अब ये यहाँ से हम गुज़र रहे थे तो हमने सोचा कि आपको रात का भी नज़ारा दिखा दें। ये बेहद खूबसूरत है, बेहद अद्भुत है। इसकी शब्दों में, मैं इसको शब्दों में बयान नहीं कर सकती कि कितना खूबसूरत है। जो दादी हृदय मोहिनी थी उनके बारे में मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि उनका जो जन्म है वो उन्नीस सौ उनतीस में पाकिस्तान हैदराबाद में हुआ था और दादी का जो नाम था बचपन में वो शोभा था। और दादी को शुरू से ही ऐसा सब लोग बताते हैं कि वो बहुत एकांतवासी थी, मतलब वो कम बात करती थी, लेकिन वो जितना बोलती थी वो इतना अच्छा बोलती थी कि उनका एक शब्द एक वाक्य बन जाता था। और त्रुटिवश दिन में जो हमारे गणेश भाई हैं उन्होंने बताया था कि दादी की जो आयु थी जब दादी अव्यक्त हुए तो अट्ठानवे वर्ष थी, लेकिन जो दादी की एग्जैक्ट आयु है वो बानवे वर्ष थी जब वो अव्यक्त हुए। और ऐसे ही लेखराज ब्रह्मा बाबा जिनको हम कहते हैं, जो शिव बाबा का रथ थे, साकार बाबा थे, वो भी बानवे वर्ष की उम्र में अव्यक्त हुए थे। तो दोनों में ये समानता है। तो जो हमारी हृदय मोहिनी दादी जी थीं वो सच में सबके हृदय के बेहद करीब थीं। शिव बाबा, ब्रह्मा बाबा, दादी गुलजार त्रिमूर्ति थे, तीनों एक साथ थे और उनके साथ बहुत ही अपनेपन का अनुभव सबको होता था। वो एक बात करती थी लेकिन एक बात भी सब बातों पर भारी पड़ जाती थी, उनकी एक खासियत थी। सदा हर्षित मुख चेहरा उनकी पहचान थी। गुलाब जैसे खिलखिलाती दादी, नाजुक कोमल खुशबू बिखेरने वाली हमारी हृदय मोहिनी दादी थी। दादी से हमने अपने जीवन में बहुत कुछ सीखा। दादी हमेशा यही बोलते थे कि सिर्फ बाबा को याद रखो, एक बाबा दूसरा ना कोई, सर्व संबंध सिर्फ एक बाबा से रखो। दादी जब मुरली चढ़ाती थी तो उनको कुछ पता ही नहीं होता था। अगले दिन दादी इतनी सहज थी, खुद सारे नोट्स बनाती थी, मोती जैसे अक्षर लिखती थी, इतने साफ उनके अक्षर होते थे। जब बाद में दादी अव्यक्त हुए, उनकी डायरी देखी गई तो एक एक अक्षर अपने आप में एक मोती था।
जैसे एक मोती जैसी लिखाई होती है, साफ, सुंदर, स्पष्ट, सरल, पवित्र, ऐसे थी।